Hello friends, स्वागत है आप सभी का मेरे channel SHIV TwinFlameJourney पर। माय लविंग ट्विन सोल्स आप सबों को बहुत बहुत प्यार एवं आभार। जितने भी नए सोल मेरे इस चैनल पर आए हुए हैं, मैं सभी का स्वागत करती हूँ। आज का विषय है DF होश में आइए। प्रियो, जैसे कि एक DF का मेरे पास कमेंट्स आया था और उन्होंने लिखा था कि उनके डीएम बहुत कम समय उन्हें देते हैं और जब भी आते हैं उनके साथ टाइम स्पेंड करते हैं और सेक्सुअल बातें करते हैं और उसके बाद वो चले जाते हैं, तो ऐसे में उनसे मिलना चाहिए या नहीं। तो आज मैं इस विषय पर वीडियो बना रही हूँ क्योंकि कुछ बातें जो मैंने नोटिस की, क्योंकि मैंने देखा कि मेरे पास जो कुछ DF आते हैं उन्होंने भी इसी तरह की बातें कही थी कि उनके डीएम जब भी उनसे मिलने के लिए आते हैं तो फिज़िकली बातें करते हैं और समय बिताते हैं और चले जाते हैं। अगर हम ना कहें तो वो बुरा मान जाएंगे, वो नाराज़गी जाहिर करते हैं। तो इस तरह की बातें जब मैं सुनती हूँ तो मुझे ये लगा कि मुझे इस पर वीडियो बनाना चाहिए, क्योंकि अब समय आ गया है कि आपको होश में आना है। इस तरह ये जर्नी नहीं चल सकती। इस जर्नी का क्या अर्थ है, इसे समझने की ज़रूरत है। इस जर्नी को समझने का अर्थ ये है कि जो शारीरिकता के धरातल पर चलती है लेकिन अंत में आत्मिकता के स्तर पर पहुंचती है, फिजिकल से स्पिरिचुअल होने तक। यानी कि आपकी एनर्जी रूट चक्र से सहस्त्रार चक्र की ओर चलती है। रूट चक्र जहाँ पर आपकी समस्त डिज़ायर्स होते हैं और सहस्त्रार चक्र जहाँ पर परमात्मा से आपका साक्षात्कार होता है, जो सोल मर्जिंग है डिवाइन से, और वही उद्देश्य की प्राप्ति और मोक्ष। तो ये सोचिए कि ये जर्नी कितनी पवित्र है, कितनी पावन है। लेकिन जिस प्रकार आप कहते हैं कि आपके पर्सन आते हैं, आप उनके साथ समय बिताते हैं, अपनी एनर्जी एक्सचेंज करते हैं फिज़िकली, और उसके बाद वो चले जाते हैं, तो यहाँ पर आप देखिए कि आपकी एनर्जी तो रूट चक्र पर ही है, यानी कि वो एक ऐसा स्तर है जहाँ पर आप रुके हुए हैं और जब तक ये स्थिति रहेगी तब तक आपकी एनर्जी ऊपर फ्लो नहीं हो सकती और न ही आप उस जर्नी में आगे बढ़ पाएंगे।
क्योंकि ये देखिए कि जो आपके पर्सन हैं और वो फिजिकल डिमांड कर रहे हैं तो वो तो स्वयं अवेकन नहीं है, वो तो जागृत है ही नहीं, उनकी एनर्जी तो खुद रूट चक्र पर है। और जो वो बातें कर रहे हैं वास्तव में वो उनके मन की बातें नहीं हैं, वो आपके मन की बातें हैं। आप कहते हैं ना कि हमारे ट्विन डिज़ायर में हैं, वो तो हमेशा ऐसी ही बातें करते हैं। डिज़ायर में वो नहीं, आप हैं। वो तो सिर्फ आपको मिरर कर रहे हैं, वो तो सिर्फ आपको आईना दिखा रहे हैं, आपकी कमियों को आपके सामने ला रहे हैं कि इस पर आपको काम करने की ज़रूरत है। आप भले ही कहें कि मुझे इसकी डिज़ायर नहीं है, लेकिन वो आपके सबकॉन्शियस माइंड में कहीं ना कहीं है, वो इच्छाएं हैं जिसे आपका पर्सन, आपका ट्विन सामने ला रहा है।
दूसरी बात, जिसे आप अपना ट्विन बोल रही हैं, पहले कंफर्म तो कर लीजिए कि वो आपका ट्विन है, सोलमेट है या कार्मिक। पर यदि मान लीजिए वो ट्विन भी है तो उसे एनर्जी देना क्यों है, और तब जब वो अवेकन है ही नहीं? क्योंकि यदि वो अवेकन नहीं है तो वो सिर्फ एनर्जी लेने के लिए आएगा और उस एनर्जी को अपने कार्मिक क्षेत्र में प्रयोग करेगा। आप इस बात को जान लीजिए, क्योंकि जब तक वो जागृत नहीं है ना तो वो इस प्यार को समझेगा, ना वो कभी कमिटमेंट देगा, ना ही इस कमी इस कनेक्शन को कभी स्वीकार करेगा। अब ये आपकी चॉइस है कि आप इसी रीति से कब तक चलती हैं, क्योंकि इससे तो सिर्फ आपकी जर्नी डिले होगी। क्योंकि साधना का अर्थ होता है एक तपस्या, और वो तपस्या अपने भीतर की जाती है, जिसमें आप अपनी एनर्जी को सेव कर रही हैं और बार-बार कोई आकर आपकी एनर्जी को ले रहा है, तो इससे आपकी एनर्जी सेव होगी कैसे? आप जानते हैं कि ये जर्नी रूट चक्र से सहस्त्रार चक्र की एक यात्रा है, जिसमें जब तक आपके भीतर रीयूनियन नहीं होगा, इनर डीएम DF बैलेंस नहीं होगा, डिवाइन से सोल मर्जिंग नहीं होगी, तब तक बाहर फिजिकल प्लेन पर आपके ट्विन से आपका रीयूनियन नहीं होता। और जैसे कि आप हमेशा ये चाहते हैं कि बाहर फिजिकल प्लेन पर आपके ट्विन से आपका रीयूनियन हो, तो उससे पहले आपको अपने भीतर रीयूनियन पाना जरूरी है।
इस सब के होने का कारण क्या है? इसका कारण है आपका फियर से ऑपरेट होना। फियर यानी कि लो वाइब्रेशन की एनर्जी। आपको ये लगता है कि आपके डीएम आपको छोड़ ना दे, वो कहीं भाग ना जाए। पर ये सोचिए कि आप जब फियर से ऑपरेट कर रहे हैं तो आप लो वाइब्रेशन में हैं और उसकी वजह से आप अपनी एनर्जी अपने पर्सन को देते जा रहे हैं।
और ये दर्शाता है कि ये आपका अविश्वास है, क्योंकि यदि विश्वास होता तो आप स्वयं कहते कि मैं साधना करके अपनी एनर्जी सेव करूंगी और जो मेरा ट्विन है वो मेरा है, वो कहीं नहीं जा सकता, उसको मेरे पास आना पड़ेगा। लेकिन आप फियर में हैं, आप डिज़ायर में हैं और इसी वजह से आप अपनी एनर्जी उन्हें दे रहे हैं। पर क्या आपको लगता है कि उससे वो ठहरेंगे? आप एनर्जी दे या ना दे, वैसे भी वो भागेंगे, क्योंकि जब उनके पास एनर्जी ज़्यादा हो जाती है तो वो वैसे ही भाग जाते हैं, क्योंकि ये पूरा का पूरा एक एनर्जी का गेम है। जिसके पास एनर्जी ज़्यादा हुई वो भागता है और जिसके पास कम हो जाती है वो पीछे अकेला रह जाता है और एक स्थिति बनती है जब वो dark night of the soul में जाता है और वहाँ जाना यानी कि ये वही इंसान जानता है जो dark night of the soul में गया हो कि वहाँ उस इंसान को कितनी पीड़ा होती है, क्योंकि वो इंसान पूरी रीति से खाली हो चुका होता है, उसके अंदर कोई भी एनर्जी नहीं होती, पूरी एनर्जी जा चुकी होती है और इसीलिए वो सबसे ज़्यादा दर्द में जाता है। और तब आप कहते हैं कि मैं इतने दर्द में क्यों हूँ, मैं इतनी तकलीफ में क्यों हूँ, क्योंकि आपने अपनी पूरी एनर्जी उनको दे दी। तो आप विश्वास क्यों नहीं करते कि आपका ट्विन आपका है? अगर वो आपका है तो वो दुनिया में कहीं भी चला जाए, वो कभी भी भाग नहीं सकता, डिवाइन उसे भागने देंगे ही नहीं। यदि वो आपका है तो आपके पास ही आएगा, इतना तो विश्वास कीजिए, क्योंकि यदि विश्वास होगा तो फियर नहीं होगा। फियर है यानी कि विश्वास नहीं है। ये जर्नी खुद की जर्नी है जिसमें आपको स्वयं अपने ऊपर काम करके अपनी जर्नी को पूरा करना है। ये नहीं कि आप जो इनर वर्क कर रहे हैं वो आप अपने ट्विन को पाने के लिए कर रहे हैं, ये आप स्वयं को पाने के लिए कर रहे हैं, क्योंकि जिस दिन आपने स्वयं को पा लिया उस दिन आप अपने ट्विन को भी पालेंगे। लेकिन होता यह है कि आपका ध्यान हमेशा अपने ट्विन पर रहता है, वो क्या कर रहा है, वो कहाँ जा रहा है, वो क्या सोच रहा है। यहाँ पर जब भी आपकी एनर्जी उसकी ओर फ्लो होगी, वैसे ही आपकी एनर्जी लो होनी शुरू हो जाएगी और उनको एनर्जी मिलनी शुरू हो जाएगी। इसीलिए खुद पर फोकस किया जाता है, अपने ऊपर काम किया जाता है, ताकि आपकी एनर्जी खुद पर लगी रहे और उन पर ज़्यादा ध्यान न जाए। इसी तरह आपकी एनर्जी सेव होती है। साधना या तपस्या का अर्थ ये होता है कि आप एक जगह बैठकर ईश्वर को विचार कर रहे हैं, अपना ध्यान उन पर केंद्रित कर रहे हैं। ऐसा नहीं कि बीच-बीच में उठकर आप कहीं जाते हैं और उसके बाद फिर आकर बैठ जाते हैं, ये कोई तपस्या नहीं होती। और DF वो होती है जो एक शक्ति के किरदार में है। और आपको मालूम है कि शक्ति ने कितनी कठोर तपस्या की थी, तब शिव जागृत हुए थे। हालांकि ये एक उदाहरण है, लेकिन हर वो इंसान जो इनर वर्क कर रहा है वो एक शक्ति के किरदार में ही है और उसे अपनी यात्रा को पूरा करना है, अपनी साधना को पूरा करना है, तभी वो अपने उस उद्देश्य से जुड़ पाएगा जिसके लिए वो आया है या आई है। क्योंकि जिस इंसान को आप बाहर देख रहे हैं फिजिकल फॉर्म में, वो तो आपके भीतर ही है। तो पहले अपने भीतर के उस इंसान को पाइए, बाहर का तो वैसे ही आ जाएगा। आपको ये लगता है कि वो थर्ड पार्टी में भाग गया या उसकी मैरिज हो गई या जहां कहीं भी चला गया, जाने दीजिए, क्योंकि अगर उसका कर्मा अकाउंट है तो वो जाएगा और उसे क्लियर करके आएगा भी, लेकिन तभी जब आप खुद पर काम करेंगे, जब आप अपनी साधना को पूरी करेंगे। कुछ DF जो शादीशुदा हैं, जो कहते हैं कि हमारे हस्बैंड में भी डिज़ायर है, हमारे ट्विन में भी डिज़ायर है, पर वास्तव में ये उनकी डिज़ायर है ही नहीं, ये आपकी डिज़ायर है। वो लोग तो सिर्फ आपको आईना दिखा रहे हैं, क्योंकि ये जर्नी ही ऐसी है, क्योंकि ये जर्नी ऐसी है जिसमें खुद पर काम किया जाता है, अपनी विशेषताओं पर नहीं बल्कि अपनी कमियों पर ध्यान दीजिए, क्योंकि यदि आपने उस पर ध्यान दिया और उस पर काम किया तो आप एक बेस्ट वर्जन बन जाएंगे। ये लोग तो सिर्फ आपकी सहायता कर रहे हैं, आपकी कमियां या आपकी कमजोरियों को बाहर लाकर उन्हें देखिए, समझिए, उन पर काम कीजिए। आपको स्वयं अपनी इस डिज़ायर से ऊपर उठने की आवश्यकता है, क्योंकि जैसे जैसे आप चेतना के स्तर पर आगे बढ़ते जाएंगे, आपके आसपास रहने वाले लोग भी चेतना के स्तर पर आगे बढ़ेंगे, चाहे वो आपके हस्बैंड हो या आपके ट्विन। जो लोग फिजिकल बातें करते थे, कुछ समय के बाद स्पिरिचुअल बातें करने लगेंगे, बिल्कुल नॉर्मल हो जाएंगे। इसलिए खुद पर फोकस कीजिए, ये मत देखिए कि वो कहाँ गए, क्या कर रहे हैं, ये सब कुछ डिवाइन के हाथ में है, क्योंकि डिवाइन ये देखते हैं कि आप खुद पर कैसा काम कर रहे हैं। जैसे ही आप खुद पर काम करते हैं, कुछ समय के बाद आपके ट्विन का आना होता है, आप खुश हो जाते हैं कि रीयूनियन हो गया, लेकिन आपको ये नहीं मालूम होता कि डिवाइन ये देख रहे होते हैं कि अभी भी आप में डिज़ायर है या नहीं, क्या आज भी आप उनके पीछे भाग रहे हैं या अपने ऊपर फोकस कर रहे हैं। तो DF होश में आइए, अब जागने का समय आ गया है। जानिए कि क्या हो रहा है, क्यों हो रहा है, कैसे हो रहा है।
फियर से बाहर आइए, डिज़ायर से बाहर आइए, विश्वास रखिए खुद पर, अपनी जर्नी पर और डिवाइन पर। और डिवाइन ने जिसे आपको दिया है वो आपका ही है, चाहे वो कहीं भी चला जाए, उसे वापस आना ही होता है, लेकिन तब जब आप खुद पर काम करेंगे। लेकिन इसके लिए आपकी एनर्जी को रूट चक्र से सहस्त्रार चक्र तक की यात्रा करनी पड़ती है। लेकिन जब आपकी एनर्जी थर्ड आई में पहुंचती है तो वहाँ पर डिवाइन से सोल मर्जिंग होती है। वहीं पर आपके फाइव डी के डीएम से भी आपकी सोल मर्जिंग होती है। तो वहाँ तक पहुँचने के लिए आपको रूट चक्र से ऊपर उठने की आवश्यकता है, और यदि ऐसा नहीं है तो आप अपनी जर्नी में स्टक हो जाएंगे, आपकी ये जर्नी डिले हो जाएगी। इसलिए खुद पर फोकस कीजिए, खुद पर काम कीजिए, खुद को समय दीजिए, अपनी एनर्जी उन पर मत लगाइए। जितना ज़्यादा आप उन, अपनी एनर्जी उन पर लगाएंगे उतना ज़्यादा आप लॉस में जाएंगे, क्योंकि जितनी साधना करके आपने एनर्जी सेव की है वो उनको चली जाती है। तो यहाँ पर जो एक एनर्जी का गेम है जिसमें आपको अपनी एनर्जी सेव करनी है, और वो तभी होगा जब आप खुद पर काम करें। ऐसा नहीं कि बहुत ज़्यादा इनर वर्क करने से, बहुत ज़्यादा ध्यान मेडिटेशन करने से एनर्जी सेव होती है। मैं सिर्फ ये कहती हूँ कि अपनी एनर्जी बचा लीजिए, क्योंकि यदि आप कितनों इनर वर्क करें, मेडिटेशन ध्यान साधना करें, लेकिन यदि आपकी एनर्जी फ्लो होती जा रही है उनकी ओर, तो एनर्जी आपके पास सेव हो ही नहीं पाएगी। इसीलिए अपनी एनर्जी को बचाना, उसे सेव करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो आप जितनी भी साधना करें, इनर वर्क करें, वो स्थायी रहेगा। तो यहाँ पर अब आपको स्वयं पर ये विचार करने की ज़रूरत है कि आपको इस जर्नी में आगे बढ़ना है या नहीं। खुद सोचिए, विचार कीजिए। और विशेषकर ये बात कि एक ऐसा इंसान जिसे आप अपना ट्विन कह रहे हैं, यदि वो जागृत नहीं है तो आपका उनको एनर्जी देना व्यर्थ है। अपनी एनर्जी खुद पर लगाइए, खुद पर फोकस कीजिए, अपनी जर्नी को पूरा कीजिए, क्योंकि आपके जागृत होने से वो जागृत होंगे। वो सिर्फ आपको मिरर कर रहा है। जैसे जैसे आप चेतना के स्तर पर आगे बढ़ेंगे, वैसे वैसे वो चेतना के स्तर पर आगे बढ़ेंगे। यही Twinflame Journey है।
तो प्रियो, आज मैंने जो भी बातें बताई इस पर गौर कीजिए और इस पर विचार कीजिए। यदि अपनी इस जर्नी को पूरा करना है तो, क्योंकि रीयूनियन होते हैं, हारमोनियस यूनियन भी होते हैं, परमानेंटली भी होते हैं, लेकिन ज़रूरी ये है कि उस रीयूनियन को स्थायी बनाए रखें और वो तभी होगा जब आप अपनी एनर्जी को सेव करेंगे, खुद पर काम करेंगे, बिल्कुल बैलेंस और न्यूट्रल रहेंगे, तभी आप अपनी एनर्जी को पूरी रीति से बैलेंस कर सकते हैं और आपका जो भी रीयूनियन हो आपके पर्सन से वो स्थायी रहेगा और आपकी जर्नी भी पूरी हो जाएगी। तो प्रियो, आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए take care and God bless you all. मेरी सोल फैमिली, आप सभी की जर्नी पूरी होए।